दोस्तों, आज की कहानी है मेरी बहु दहेज लेकर नहीं संस्कार लेकर आई है। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। उसके विनम्र स्वभाव ने सबका दिल जीत लिया था। शादी के कुछ ही दिनों बाद मानसी ने पूरे परिवार का दिल जीत कर अपना बना लिया था। दरअसल मानसी और मुकुल की Love मैरिज हुई थी। मुकुल के परिवार वाले मानसी से मुकुल की शादी नहीं करवाना चाहते थे, क्योंकि मानसी न ही देखने में अच्छी थी और न ही उसका परिवार बहुत अच्छा था, मतलब गरीब घर की साधारण लड़की थी। उसके माता पिता अपने पुश्तैनी गांव में एक साधारण राशन की दुकान चलाते थे। चार भाई बहनों में मानसी सबसे बड़ी बेटी थी। मानसी पढ़ने लिखने में अच्छी थी, इसलिए उसके माता पिता उसे आगे की पढ़ाई के लिए शहर भेज दिया। मानसी अपनी शिक्षा की बदौलत स्कॉलरशिप से अपनी पढ़ाई पूरी कर रही थी और साथ में पार्ट टाइम जॉब भी कर रही थी। अपने काम के दौरान उसकी मुलाकात मुकुल से होती है। शुरू शुरू में मुकुल और मानसी में केवल काम को लेकर बातचीत होती थी। शुरुआती दौर में मुकुल को भी मानसी बिल्कुल पसंद नहीं थी। एक तो उसकी हाइट पाँच फीट से थोड़ा कम था, ऊपर से श्यामली रंग, जिसे देखकर कोई भी लड़का मानसी से दिल लगाने के बारे में नहीं सोचता। ऐसी सोच मुकुल की भी थी, पर कहते ना दिलंगी जब गति से हो तो दूर कौन सी गली में है। ठीक ऐसा ही हुआ। मुकुल के साथ काम के दौरान मानसी को अच्छे से जानने समझने का मौका मिला। उसके स्वभाव में इतना अपनापन, इतना प्यार देखकर मुकुल मानसी पर अपना दिल खो बैठा और मानसी भी मन ही मन मुकुल को चाहने लगी थी, पर जुबान से कभी इंतजार नहीं कर सकी। पर उसकी छुपी कहीं ना कहीं मुकुल की मोहब्बत का इंतजार ही कर रही थी। पूरे एक साल काम करने के बाद आखिरकार एक दिन मुकुल ने अपने दिल की बात मानसी के सामने सुना ही दिया। मानसी को पल भर के लिए यकीन ही नहीं हुआ कि कोई लड़का उसकी मोहब्बत में उसका दीवाना भी हो सकता है, क्योंकि बचपन से सारी लड़के और रिश्तेदार उसे हमेशा ये ताना देते कि उसे कोई भी लड़का पसंद नहीं करेगा और नहीं इसकी शादी होगी, जिसे सुनकर मानसी बहुत उदास हो जाती थी। पर मुकुल के प्यार का इंतजार उसे दुनिया की सारी खुशियां उसकी झोली में डाल दिया, किंतु अभी भी पूरी खुशियां आनी बाकी थी। अभी तो सिर्फ इंतजार ही बात आगे मुकुल के परिवार और मानसी के परिवार का स्वीकार करना बाकी था। मानसी ने तो अपने परिवार को माना लिया, पर मुकुल का परिवार इस शादी के बिल्कुल खिलाफ था। उन्हें मुकुल के लिए अच्छे सुंदर सुशील और अच्छे घर की लड़की चाहिए थी जो इस घर और मुकुल के लिए बिल्कुल स्टिक बैठ सके। मुकुल देखने में संजीला गगीला तो गोरे रंग का रूप का लंबा चौड़ा नौजवान था, जिसके साथ मानसी की जोड़ी बिल्कुल एन मैचिंग सी थी। काफी दिनों तक मुकुल के मानने पर मुकुल के घर वाले शादी के लिए राजी हो गए, पर उनकी एक शर्त थी कि बारातियों का स्वागत संस्कार अच्छे से हो ताकि समाज में उनकी नाक ना कटे। जैसे तैसे मानसी के घर वाले पैसे इकट्ठे किए और अच्छे से मानसी और मुकुल की शादी हो गई। विदाई में मानसी सिर्फ और सिर्फ अपने संस्कार अपने देश में लेकर आई। इससे देखकर मुकुल की बुआ और रिश्तेदार नवे नवेली दुल्हन मानसी को तानों का भरपूर डोज देने लगे, पर मानसी इन सब की बातों को कभी दिल से नहीं लगाया और अपने कर्तव्य को बखूबी निभाने लगी। हंसता हंसता मानसी अपनी ननद के दिल में जगह बना ली, फिर ससुर जी और फिर सासू माँ का दिल अपने व्यवहार से जीत ही लिया। जब भी कोई मानसी को कुछ बोलता सबसे पहले मानसी की सासू माँ वसुंधरा जी सबको करारा जवाब देकर सबका मुंह बंद कर लेती। शादी के छह माह बाद एक दिन भीमो बुआ जी आई। सबसे इतना परिवर्तन देख वो तो हैरान रह गई। उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ। जब मुकुल की माँ अपनी बहू का पक्ष लेकर उन्हें सुना रही थी तब बुआ जी ने मुकुल की माँ को बीच में टोकते हुए कहा, क्या बात है भाभी, ये परिवर्तन आप में इतनी जल्दी आया कहाँ से? बहू ने कोई जादू किया क्या? वो उसकी गुणगान कर रही है। पहले तो भर भर के बहू की शिकायत किया करती थी। बुआ जी की बात सुन मुकुल की माँ वसुंधरा जी कहती, हाँ भीमो जी, बहू ने जादू ही तो किया, ये सब उसके व्यवहार का ही जादू है जो मैं बदल दिया। पैसे और रूप तो क्षण भर का होता है भीमो जी, पर व्यवहार जीवन भर का साथ होता है। मेरी बहू दहेज में वही तो लाई थी जिसे लोगों को समझ नहीं आई और उस वक्त मुझे भी समझ नहीं आई थी, पर अब मुझे उस समय कुछ समझ आ गया और मुझे अपनी गलती का एहसास भी हो गया। हाँ बिल्कुल सही कहा आपने भाभी, ये रूप और धन का क्या करना, असली गहना तो बहू का संस्कार ही होता है और ये बात मेरे से बेहतर कौन जान सकता है। जित जिसकी बहू देश में धन और चेहरे पर खूबसूरती तो लेकर आई पर संस्कार और व्यवहार नहीं ला पाई। उदास होते हुए विमोजी कहती है। फिर विमोजी कहती है, आप बड़ी किस्मत वाली हो भाभी जो इतनी सुशील बहू मिली आपको। इस कहानी के माध्यम से आप लोगों के समक्ष सिर्फ अपने विचारों को रख रही हूँ। मेरा मकसद किसी की भावनाओं को आहत करना नहीं।